दोस्तों किसी का बुरा करने में और सोचने में फर्क होता है, अगर आप किसी व्यक्ती के बारे में गलत और बुरा सोचते रहते हो, तो आप अपनी ही सफल्ता को ताल रहे हो, यानि कि आपका ध्यान केवल वही अटका रह जाएगा। दोस्तों आप लोगोंने एक कहावत तो सुनी होगी, होगा वही जो रामरची राखा, यानि जो हमारे जन्म से पहले लिख चुका होगा वही होगा या नहीं. क्या आप लोग कर्म पर विश्वास रखते हो, तो मेरा आपसे निवेदन है कि कहानी के अंत तक हमारे साथ में ब जरूर देखना, तो चलिए दोस्तों बौध कहानी को शुरू करते हैं, पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले, यदि आप भी भगवान गौतम बौध के सच्चे भक्त हैं, तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल नर्वाल मोटिवेशनल को सब्सक्राइब कर देना, तो चलिए, आज की बौध कहानी को शुरू करते हैं, प्राचीन समय की बात है, एक गाम में रामु नाम का एक किसान रहता था, उसके परिवार में वहां, और उसकी पतनी रहती थी, फिर उस किसान के घर में एक लड़के का जन्म हुआ, तो किसान और उसकी पतनी द जब साधू महराज बैठ गए, तो किसान ने साधू महराज से कहा, महात्मा जी हमारे घर में बहुत समय के बाद बच्चे का जन्म हुआ है, आप कृपया करके इसका नाम करण कर दीजिए, साधू ने जैसे ही बच्चे को अपनी गोद में उठाया, तब ही साधू ने लिखा, तो उसने कहा, महात्मा जी क्या बात है, आप इतना परिशान क्यों नजर आ रहे हूँ, साधू ने कहा, बेटा मैं परिशान नहीं हूँ, बलकि मैं तो बहुत खोश हूँ, क्योंकि तुम्हारा बेटा बहुत किस्मत वाला है, तुम्हारे बेटे की किस्मत में रा राज्य की राजकुमारी के साथ होगा और फिर यह इस नगर का राजा बन जाएगा। साधु की बात सुनकर राम बहुत खुश हुआ। जब गाव के लोगों को पता चला कि रामु का बेटा एक दिन इस नगर का राजा बनेगा तो सभी लोग उसको देखने के लिए आने लगे। से जंगल में इधर उधर घूम रहा था। राजा पानी की तलाश में भटकता हुआ उसी गाव में पहुँच गया जहां रामु रहता था। तभी राजा की नजर एक महात्मा के उपर पड़ी राजा ने महात्मा से पानी मांगा महात्मा ने राजा को रुखने के लिए कहा और अपनी कुटिया के अंदर से पानी लेने के लिए चले गए महात्मा ने पानी लाकर राजा को दिया राजा पानी पीने लगा पानी पीने के बाद राजा ने देखा कि बहुत सारे लोग बाहर इकठे होकर जा रहे थे राजा ने महात्मा से उन लोगों के बारे में पूछा तो महात्मा ने कहा यह सभी रामों के घर जा रही है क्योंकि उसके घर में एक बहुत ही किस्मत वाला बच्चे का जन्म हुआ है और एक साधू बाबा ने उसके बारे में भविश्यवानी की है राजा ने पूछा बाबा ऐसी कौन सी भविश्यवानी की है जिसके कारण सभी लोग वहां जा रहे हैं महात्मा ने कहा साधु बाबा ने बताया है कि जब रामू का बेटा 16 साल का होगा तो उसका विवाह इस राज्य के राजा की पुत्री के साथ होगा और उसका पुत्र इस राज्य का राजा बनेगा महात्मा की बात सुनकर राजा को बहुत गुस्सा आया कि आखिर एक मामूली किसान का बेटा उसकी पुत्री के साथ विवाह कैसे कर सकता है। राजा ने महात्मा से कहा, महात्मा जी, मैं ही इस राज्य का राजा हूँ और आप क्या सोचते हो। एक मामूली किसान के बेटे के साथ मैं अपनी बेटी की शादी कर दूँगा। महात्मा ने कहा, राजन जो इस बच्चे के भाग्य में लिखा है, उसे कोई नहीं मिटा सकता। राजा को अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। उसने कहा, महात्मा जी, मैं भगवान का लिखा हुआ आपको मिटा कर दिखाऊंगा। महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, राजन, मैं भी यही हूँ और आप भी यही हैं। देखते हैं, राजा ने महात्मा को प्रणाम किया और वापस अपने राजमहल चला गया। रात को राजा को नींद नहीं आ रही थी। वह यही सोच रहा था कि किसी भी हालत में उस साधु की भविश्यवानी को सच नहीं होने देनी है। अगले दिन राजा अपना वेश बदल रामु के गाव में पहुँच गया। लोगों से पूछता पूछता राजा राम के घर पहुचा। राजा ने रामु के घर के बाहर जाकर उसे आवाज लगाई। रामु उसकी आवाज सुनकर घर से बाहर आया और उससे पूछा। आप कौन हो और किसली आये हो। राजा ने कहा, मैं सेट हूँ और मेरे खुद के कपड़े का व्यापार भी है और पास के ही गाउं में रहता हूँ. मैंने लोगों से सुना है कि तुम्हारे घर में एक तकदीर वाला बच्चा बच्चे का जन्म हुआ है और उसकी किस्मत में योग लिखा हुआ है. रामू ने कहा, हाँ सेट जी, आपने सही सुना है. राजा ने राम्र से कहा, अगर तुम बुरा ना मानो, तो एक बात कहूँ. रामू ने कहा, हाँ सेट जी, बोलो. राजा ने कहा, तुम अपना बच्चा मुझे दे दो, इसके बदले में मैं तुम्हें बहुत सारा और तुम्हारे बच्चे का पालन भी करूगा। रामू की पत्नी ने कहा, नहीं सेट जी, मैं अपना बच्चा आपको नहीं दे सकती। राजा ने कहा, तुम एक मामूली से किसान हो, तुम अपने बच्चे का पालन पोशन अच्छी तरह से कैसे कर सकोगे। रामू ने सेट की बाद सुनकर कहा, हाँ सेट जी, आप ठीक कहते हो, हम इस बच्चे का पालन पोशन अच्छी तरह से नहीं कर सकेंगे। रामू की बाद सुनकर उसकी पत्नी ने कहा, ठीक है, सेट जी, मैं आपको अपना बच्चा देने के लिए तैयार। हूँ, लेकिन जब यह 16 साल का हो जाएगा, तब आप मुझे इसे वापस कर दोगे। राजा ने कहा, हाँ ठीक है, जब तुम्हारा बच्चा 16 वर्ष का हो जाएगा, तो मैं इसे तुम्हें वापस कर दूँगा। यह कहकर राजा ने बच्चे को ले लिया और वहाँ से चला गया, राजा अपने साथ बच्चे को लेकर एक नदी पर पहुँचा, राजा ने सोचा था कि वह बच्चे को नदी में छोड़ देगा, और उसकी मृत्य हो जाएगी, लेकिन बच्चे का मासूम चेहरा देखकर उसको नदी में छोड़ने की हिम्मत नहीं हुई, बहुत सोचने के बाद राजा ने लकड़ी का एक संदूक लिया, और बच्चे को संदूक में बंद करके पानी में बहा दिया, राजा ने सोचा, संदूक गहरी नदी में जाकर अपने आप ही डूब जाएगा, और यह अग्य का लिखा हुआ मिटा दिया। उधर वह संदूक बहता हुआ एक नदी के किनारे पर पहुंचा। जहां पर एक धनवान सेट सूर्य देवता को जल चड़ा रहे थे। उस सेट ने जब संदूक को खोल कर देखा तो उसके अंदर एक बच्चे को देख वह हैरान हो गए उस सेट की कोई संतान नहीं थी। सेट उस बच्चे को अपने घर ले गया। सेट की पत्नी बच्चे को देख कर बहुत खुश हुई। उसने जब सेट से पूछा कि यह बच्चा किसका है तो सेट ने उसको बच्चे के बारे में बताया कि कैसे वह उस नदी में बहता सेट और उसकी पत्नी ने बच्चे के लिए भगवान को हाथ जोड़ कर धन्यवाद किया। अब वह बच्चा सेट के घर में पलने लगा। सेट ने उस लड़के का नाम सूरज रखा था। इसी धीरे धीरे 16 वर्ष बीत गए। सूरज बहुत ही समझदार और बुद्धिम तुम आगे चलकर बहुत बड़े आदमी बनोगे। अध्यापक सूरज की प्रशंसा कर रहा था कि तभी वहां से वही राजा गुजर रहा था। जो किसी दूसरे राज्य में किसी काम से जा रहा था। राजा ने जब सूरज की तरफ देखा तो राजा वही पर रुख गय राजा ने सूरज से पूछा, बेटा तुम कौन हो और कहा रहते हो और तुम्हारे पिता जी का नाम क्या है। सूरज ने कहा महाराज मैं सेठ हीरालाल का पुत्र हूँ। यह पूछ कर राजा वहां से चला गया। अपना कार्य करने के पश्चात राजा जब वापस आया त और उसने हीरालाल से कहा, तुम्हारा बेटा बहुत ही समझदार और बुद्धिमान है। सेठ हीरालाल ने राजा की बात सुनकर कहा, महाराज मैं उसका असली पिता नहीं हूँ। मैंने तो उसे सिर्फ पाला है, लेकिन वह मेरे लिए बेटे से भी बढ़कर है। राजा न उसे बहते हुए पानी में एक संदूक से मिला था। जब राजा ने सेठ हीरालाल की बात सुनी तो वह चौप गया। राजा समझ गया था कि यह बच्चा वही है जिसे मैंने 16 साल पहले नदी में बहा दिया था। राजा और सेठ हीरालाल अभी बातें कर ही रहे थे कि वहा पर सूरज आ गया। राजा ने सूरज को देखा तो उसने सेठ हीरालाल से कहा। सेठ जी मुझे आगे किसी काम से जाना है। अगर आप अपने बेटे के हाथों मेरी एक चिठी महरानी तक पहुँचा दो तो मैं उसको सोने की 50 महरे दूँगा। सूरज ने ये सुनकर पड़ा दी और कहा कि बेटा यहलो। यहरानी तक पहुचा देना सूरज चिठी लेकर चला गया। सूरज चलते चलते घने जंगल से गुजर रहा था कि वह रास्ता भटक गया। उसे रास्ता ढूंटे ढूंट रात हो गई। सूरज रात गुजारने के लिए कोई जगए ढूंडने लगा, तभी उसकी नजर एक जोपड़ी के उपर पड़ी, सूरज ने सोचा, मैं रात यहीं पर बिता लेता हूँ, यह सोच कर सूरज डाट से नीचे उत्रा और जोपड़ी के अंदर चला गया, जब सूरज अंदर गया, तो उसने देखा कि एक बूढ़ी औरत ख हट टक गया है, इसलिए रात गुजारने के लिए यहां पर पर आया है, सूरज की बात सुनकर बूढ़ी औरत को उसके उपर दया आ गई, लेकिन फिर बूढ़ी औरत ने सूरज से कहा, बेटा, तुम्हारा यहां पर रुखना ठीक नहीं है, क्योंकि यह डाकूओं का अड गया तो जंगली जानवर मुझे खा जाएंगे, इस से अच्छा है, मैं यहां कोने में जाकर लेट जाता हूँ, यह कहकर सूरज कोने में जाकर लेट गया, कुछ समय के बाद डाकू अपने घर वापस आए, डाकूओं ने जब भोड़े को बाहर देखा, तो सूरज बूढ बूढी माता से उसके बारे में पूछा, बूढी माता ने उनको बताया कि इसका का नाम सूरज है, यह बहुत ही नेक दिल बच्चा है, और यह राजा के काम से राजमहल जा रहा है, जब डाकूओं ने यह सुना, तो उन्हें कुछ संदेह हुआ, वह राजा की हरकतों के ब लिखा है, उनमें से एक डाकूओं ने बताया कि चिठी में लिखा है कि जैसे ही यह लड़का तुम्हारे पास पहुँचे, इसको उसी समय मरवा कर कहीं दूर दफना देना, यह काम मेरे पहुँचने से पहले हो जाना चाहिए, बूढी मा, माता ने जब यह बात सुनी, त उसने डाकूओं से कहा, तब डाकूओं ने दूसरी चिठी, लिखकर उस चिठी से बदल दी और वापस सूरज की जेव में रख दी, इसके बाद डाकूओं वहां से चले गए, सुबह होते ही सूरज उठा और बूढी माता को धन्यवाद दे कर वहां से चला गया, सूरज क विवाह करने लायक है, इसलिए मेरे आने से पहले ही तुम इसका विवाह राजकू से कर दो, महरानी सोचने लगी कि आखिर ऐसे कैसे महराज किसी अंजान से राजकुमारी का विवाह कर सकते हैं, लेकिन फिर उसने देखा कि चिठी पर राजा की मोहर भी लगी हुई थी, इसलिए यह लड़का जूट नहीं बोल सकता, यह सोचकर महरानी ने राजकुमारी का विवाह उस यूवक से कर दिया, कुछ दिनों के बाद जब राजा वापस आया, तो उसे पता लगा कि उसकी पुत्री का विवाह उसी यूवक से हो गया है, यह सुनते ही राजा गुस् दिखाने के लिए कहा, जब महरानी ने चिठी दिखाई, तो राजा ने चिठी में कुछ और ही लिखा पाया, यह देखकर राजा ने गुस्से में सैनिकों को कहा, जाओ और जाकर सूरज को पकड़ कर लाओ, सैनिक तुरंत गए और सूरज को पकड़ कर लिया, राजा ने तो आपके साथ कोई धोखा नहीं किया है राजा ने सूरज की बात सुनकर कहा तुम मुझे भी बेवकूफ बनाना चाहते हो लेकिन मैं तुम्हें अपना दामाज स्विकार नहीं करूँगा अभी दोनों की बात चल ही रही थी कि एक सैनिक ने आकर राजा से कहा महात्मा ने कहा राजन लगता है आपने मुझे पहचाना नहीं राजा ने कहा नहीं महाराज मैंने आपको नहीं पहचाना नहीं महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा राजन मैं वहीं हूँ जिसे तुम आज से 16 वर्ष पहले भाग्य का लिखा मिटाने की बात बोल कर आये थे। जैसे ही महात्मा ने ये बात कही, राजा एकदम से चौक गया। उसे सब कुछ याद आ गया। महात्मा ने मुस्कुराते हुए कहा, क्यों राजन, भाग्य का लिखा मिटा दिया। राजा ने आँखें नीची करके कहा, नहीं महात्मा जी, मैं भाग्य के हाथों हार गया। महात्मा ने कहा, कहां। राजन, भाग्य के हाथों कोई नहीं जीच सकता। इसलिए अब सूरज को अपना दामाद स्वीकार करो, और अपना राजपाठ उसको सोम दो। आप को ये कहानी, आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए मिलते हैं, ऐसी ही कोई नई कहानी में, तब तक के लिए अपना खयाल रखें। धन्यवाद और नमो बुद्धाएं।